कहते हैं कि चाय का कोई समय नहीं होता, लेकिन समय ही चाय है। अपने दिन की शुरुआत इस गर्म और स्वादिष्ट पेय से करें, चाहे सर्दी हो, बरसात हो या गर्मी। एक कप गर्म चाय होठों से लगाकर पीने वाले चाय लोगों को जरूर पसंद आते हैं। हमारे देश के नागरिक हमेशा मज़े से चाय का आनंद लेते नजर आते हैं। कई लोगों की सुबह की शुरुआत चाय पीकर होते हैं। कई कर्मचारी ऑफिस से समय निकालकर टपरी पर चाय पीने जाते हैं, इसलिए चाय की दुकानों पर हमेशा भीड़ लगी रहती है। ऐसा ही अनुभव आज nagpur की चाय टपरी पे देखने को मिला, जहां राज्य के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस अपने कार्यकर्ताओं से चर्चा करते चाय की टपरी पर नजर आए।
राज्य के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस दो दिवसीय दौरे पर nagpur है। रविवार को फडणवीस अपने दक्षिण पश्चिम विधानसभा क्षेत्र पहुंचे। इस बीच उन्होंने टपरी पर चाय का आनंद लिया, जो nagpur की रोजमर्रा की जिंदगी का अहम हिस्सा है। रविवार को उन्होंने कार्यकर्ताओं के साथ चाय पी। फडणवीस एक चाय की दुकान पर रुके और अपने व्यस्त कार्यक्रम से समय निकालकर कार्यकर्ताओं से बातचीत की। इस बात की जानकारी उन्होंने खुद अपने ट्विटर अकाउंट से ट्वीट करके दी है। फडणवीस ने अपने ट्वीट में लिखा, नागपुरी जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा टपरी पर चाय है, वह भी मानसून में। रविवार दोपहर को nagpur में एक चाय की दुकान पर गुप्पा करते हुए हर घूंट और हर शब्द का आनंद लिया। खामला से सहकार नगर जाते वक्त अचानक फडणवीस का काफिला एक चाय की टपरी पर रुका। फडणवीस नीचे आए और चाय का लुत्फ उठाया। इस मौके पर उनके साथ बीजेपी नेता और पूर्व मेयर संदीप जोशी और अन्य कार्यकर्ता मौजूद रहे। उनसे बात करो और वही चाय पियो। वीआईपी ग्राहकों को देखकर चाय विक्रेता भी हैरान हो गए। INBCN NEWS के लिए अखिलेश के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।